आज बात करेंगे कि नवम भाव में अगर बुध स्थापित हैं आपकी कुंडली के अंदर, तो क्या वो सही में भाग्य स्थान में बैठने के कारण बहुत अच्छा फल देंगे, या फिर कुछ ऐसी संभावनाएँ हैं जिनको हमें समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अक्सर कभी-कभी कुछ गलत फहमियाँ मन के अंदर आ जाती हैं जिसके कारणवश कुछ ग्रहों की तरफ और कुछ स्पेसिफिक हाउसेज में बैठने के कारण हम उनकी तरफ ध्यान ही नहीं देते। तो आज उसी ध्यान को आपको दिलवाने के लिए ये मैं जानकारी दूंगा। मैं astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों देखिए, नवम भाव आप सभी को ज्ञात है कि भाग्य स्थान का भाव होता है, परंतु दर्शकों एक प्रश्न उठता है कि अगर भाग्य स्थान में सभी ग्रह बैठकर हमारे भाग्य की बढ़ोतरी करने लगे तो फिर तो कुछ देखना और समझने की आवश्यकता ही नहीं है। अब बुध को ही लीजिए, जब नवम भाव में बैठे हैं आपके और आप ये मान के बैठ जाएं कि बुध नवम भाव में बैठ के शांत रहेंगे, बहुत साधारण तरीके से चलेंगे, भाई बुध हैं दूसरों के साथ मिलकर ही प्रभाव देते हैं, जैसे कि कई बार आपने शास्त्र अनुसार देखा भी है, सुना भी है। परंतु दर्शकों, बुध नवम भाव में बैठकर कुछ बड़ा विचित्र सा कर बैठते हैं। ये विचित्र किस तरह से होता है आप ही देखिए, आप अपनी पूरी जिंदगी को पलट कर देखिए। नवम भाव में जब बुध बैठे हैं इसका मतलब ये है कि आप पूरी तरह से, जी हाँ, पूरी तरह से अपनी परंपराओं से आगे जाओगे। ये जब आगे जाने की बात आती है तो सुनने में बहुत अच्छा लगता है दर्शकों, परंतु उस आगे जाने के लिए कई बार परंपराओं को तोड़ना भी पड़ता है। और बुध नवम भाव में बैठ के बहुत ज़्यादा आपको प्रेरित करते हैं कि आप परंपराओं को तोड़कर आगे जाओ। कहने का तात्पर्य क्या है, जैसे मान लीजिए आपके परिवार में कोई व्यापार चला आ रहा है, कोई कार्य का तरीका चला आ रहा है, तो आपको बुध नवम भाव में ये प्रेरित करेंगे कि जाओ भाई उस काम को मत करो, अपना अलग काम शुरू करो, यानी परिवार से हटकर। परिवार से कोई झगड़ा नहीं है, परंतु बुध यहाँ पर परंपराओं को तोड़ने की कोशिश करेंगे। इसके विपरीत मान लीजिए परिवार में सभी लोग आज तक नौकरी करते आ रहे हैं, सरकारी या नौकरी कर रहे हैं या फिर प्राइवेट जॉब्स कर रहे हैं, लेकिन एम्प्लॉयमेंट बेस्ड हमारी फैमिली है। ऐसे केसेस में बुध क्या करेंगे समझे आप, व्यापार की तरफ आपको ट्रांसफर करेंगे। यानी बुध नवम भाव में बैठ के आपको आपके परिवार से सोच विचार में अलग कर देंगे। इसी कारणवश जीवन के शुरुआती दौर से ही आप अपने परिवार से थोड़ा डिफरेंट बिहेव करना शुरू करते हैं। समझते हैं इसे। पहले ये देखिए कि क्या जीवन के शुरुआती दौर में बुध हमारी पढ़ाई पर कुछ इफेक्ट डालेंगे नवम भाव में बैठकर। शुरुआत में तो दर्शकों बुध आपको बहुत अच्छा पढ़ने का एक्सपेक्ट देंगे। मैंने हंसा इसलिए यहाँ पर क्योंकि एक समय के बाद वो जो ब्राइट और इंटेलिजेंट स्टूडेंट था जिससे अब सबने उम्मीदें बांध ली थी, वो व्यक्ति बुध नवम भाव के कारण क्या करेगा? धीरे धीरे पढ़ाई से दूर हो जाएगा, फील्ड्स चेंज करना शुरू कर देगा, स्ट्रीम्स चेंज करना शुरू कर देगा, जिसके पीछे घर वालों को कुछ समझ नहीं आएगा। परंतु क्या सही में इसके कारण आप अपनी लाइफ स्पॉइल करने वाले हैं, खराब करने वाले हैं? देखिए दर्शकों, बुध नवम भाव में बैठा है ना, तो बुद्धिमान तो बहुत हो, ये बात तो पक्की है, परंतु फिर से आया क्यों? क्योंकि ये परंतु ही यहाँ पर बहुत बड़ी चीज है बुध नवम भाव में। तो खैर इस परंतु को चलाते हुए मैं ये कहूँगा कि आप अपनी लाइफ को खराब तो नहीं करेंगे, पर पहले एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में थोड़ा सा डिले करेंगे, फिर उसके बाद बहुत सारा डिफरेंट डिफरेंट तरह का वर्क एक्सपीरियंस लेंगे, फिर उसके बाद बुध नवम भाव में आपको अपने तरीके से चलने का कॉन्फिडेंस देंगे। कहने का मतलब शुरुआत से परिवार से अलग तो सोच रहे थे, पर फिर भी बुध नवम भाव में ना थोड़ा बहुत मन के अंदर एक विपरीत अवस्था बना के चलते हैं कि क्या मैं सही कर रहा हूं या कर रही हूं, क्या ये दिशा मेरे लिए ठीक है या नहीं है। इस तरह की संभावनाएं, डाउट्स हर पल चलते रहते हैं बुध नवम भाव के कारण, परंतु आप हिम्मत हारते नहीं हैं। इसी कारणवश आप अपने जब करियर के बारे में डिसाइड करते हैं तब वह बातें आती हैं जो मैंने थंबनेल में लिखी हैं, यानी कुछ धोखा और कुछ बदनामी। परंतु किस तरह से आप धोखा देंगे या आपको धोखा मिलेगा, आइए देखते हैं, समझते हैं। देखिए दर्शकों, जब बुध नवम भाव में बैठता है तो परिवार से तो आप कहीं ना कहीं विपरीत कार्य करते हैं, उसके कारणवश आप कुछ रिश्तेदारों के साथ मिलकर कार्य शुरू कर देते हैं, कुछ फ्रेंड्स के साथ, जिसे हम कहते हैं ना फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स, उनके साथ मिलकर कार्य शुरू कर देते हैं। अब यहां से कहानी शुरू होगी आपको मिलने वाले धोखे की। आप फुली डेडिकेटेड वे में काम करेंगे, पूरी तरह से अपनी फैमिली को ये दिखाना भी चाहेंगे कि देखिए हम बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, जो कि आप कर भी रहे होंगे, परंतु होगा क्या दर्शकों, कहीं ना कहीं जो आपका रिश्तेदार है वो आपको एक्सप्लॉइट करेगा। देखो भाई, बुरा तो मानना नहीं, मेरा बताने के पीछे मोटिव ये है कि जितनी जल्दी हो सके उतना अपनी सही दिशा को पहचान लो। वो क्या रहेगी बताऊंगा वीडियो के अंत में, परंतु पहले ये समझिए कि आपका एक्सप्लॉयटेशन पक्का तय है। क्यों? क्योंकि आप ये जो रिश्तेदारों के साथ, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ मिलकर कार्य करते हो ना, चलेगा नहीं दर्शकों, बिल्कुल नहीं चलेगा। सबके साथ सबका विकास नहीं होने वाला, अर्थात आप सबके साथ मिलकर चलने वाले नहीं हो, इसमें आपकी कमी नहीं है। सामने वाला ज़रूरत से ज़्यादा आपको काम देगा, फिर भी आपकी बदनामी करेगा। आप जिस काम को अच्छे से कर रहे होंगे, आपके घर वालों को नेगेटिव बताया जाएगा। आपको ये बताया जाएगा कि आप ये काम करो, आपको हर जगह भगाया जाएगा, दौड़ाया जाएगा। और आपके घर वालों के पास क्या खबर पहुंचेगी, जो आपका वो रिश्तेदार पहुंचाएगा कि आपका बच्चा तो आलसी है, आपकी बिटिया तो काम ही नहीं करना चाहती है, आपका बेटा ज़िंदगी के प्रति सीरियस ही नहीं है, पता नहीं क्या चाहता है आपका बेटा या बिटिया। यानी समझ रहे हैं मेरी बात, आपका रिश्तेदार आपकी बदनामी करेगा। आप अच्छा कार्य कर रहे हैं पर पीठ पीछे आपके घर वालों को ही गलत बोलेगा तो धोखा भी देगा। ऐसा करने की हिम्मत क्यों करेगा वो? क्योंकि दर्शकों, जब मैं आपसे कह रहा हूं कि बचपन से आप घर वालों के विपरीत जाके कार्य करने की कोशिश करते हैं, ये बात उस रिश्तेदार को भी तो पता है। इसी कारणवश कभी-कभी घर वालों को भी डाउट आता है कि आप ज़िंदगी में कुछ कर पाओगे या नहीं। इसी कारणवश वो रिश्तेदार इतनी हिम्मत करता है कि आपकी बदनामी करना शुरू कर देता है। ज़रा सी शर्म नहीं करेगा वो आपके खिलाफ कुछ भी गलत कहने में। जैसे एक उदाहरण देता हूँ, मान लीजिए आप अपने रिश्तेदार के बहुत करीब रह के काम कर रहे हैं, यानी आप उसका सारा कामकाज संभाल रहे हैं, फाइनेंस भी संभाल रहे हैं, अकाउंट्स भी संभाल रहे हैं, ट्रांजैक्शंस भी देख रहे हैं, मैनेजमेंट भी कर रहे हैं। पता है आप पर क्या इल्ज़ाम लगेगा? चोर होने का। चोर कहेगा आपका रिश्तेदार आपको, जबकि आप उसके काम को बहुत बढ़ा चुके होंगे, बढ़ोतरी दे चुके होंगे, फिर भी आपके ऊपर ये दाग लगाने की कोशिश करी जाएगी। ऐसा इसलिए है क्योंकि बुध नवम भाव में आपको एक बात के लिए बहुत बहुत प्रेरित करते हैं, जो अभी बताता हूं। पहले इस बात पे ध्यान दीजिए कि अगर आपको ये देखना है कि बुध आपके अपने करीब व्यक्ति के किसी और भाव में बैठे हैं तो कैसा फल देंगे, आइए ना हमारी प्लेलिस्ट पर, वहां पर आपको बुध से संबंधित अलग-अलग भाव में बैठ के अन्य वीडियो मिलेंगी। मान लीजिए किसी और ग्रह के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं भाव अनुसार, तो तकरीबन सभी की ही अलग-अलग प्लेलिस्ट है, यानी चंद्रमा की अलग, सूर्य के अलग, मंगल के अलग, शनि, केतु, राहु, सभी की भाव अनुसार अलग-अलग वीडियोस हैं।
सभी के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिए जाएंगे और अगर आप चैनल पर आ जाएं तो स्वागत है आपका। वहां पर प्लेलिस्ट पर जाके आप देखिए, बहुत विभिन्नताएं हमने बना रखी हैं आपके लिए। पसंद आए तो दर्शकों लाइक ज़रूर करना है, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन 100% प्रेस करना है। तो जैसा कि मैं कह रहा था कि रिश्तेदार तो बदनामी पर तुल गए, फ्रेंड्स थोड़ा बहुत बदनाम करते हैं, कभी-कभी साथ भी दे देते हैं। तो एक्चुअली बुध क्या प्रेरित करते हैं आपको करियर के अंदर? यहाँ पर बुध ये प्रेरित करते हैं आपको करियर के अंदर कि आपको बिल्कुल आज़ाद होकर कार्य करना है, अर्थात इंडिपेंडेंट वर्क कीजिए, सेल्फ डिपेंड होइए। आप जितना ज़्यादा ये सोचेंगे ना कि भाई सबके साथ मिलकर बढ़ना चाहिए, बढ़ोतरी इसी बारे में है, ग्रुप ग्रोथ करें, नहीं होने वाला, नहीं होने वाला। अब आप देखिए ना, मैं कुछ ऐसे लोगों का एग्जाम्पल लूंगा जो नवम भाव में बुध होने के कारण जॉब करते हैं। उनकी किस्मत देखिए, भाग्य देखिए किस तरह से धोखा देता है। आप जहां पर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे होंगे ना, बदकिस्मती से कंपनी ही बंद हो जाएगी, वो डिपार्टमेंट ही बंद हो जाएगा, ट्रांसफर हो जाएगा, मर्जर हो जाएगा, यानी एक कंपनी दूसरी कंपनी से मिक्स हो जाएगी, जिसके कारण आपकी नौकरी चली जाएगी। अब देखिए, इसलिए मैंने बोला कि धोखा व्यक्ति ही नहीं भाग्य भी दे सकता है। यही कारण है कि बुध नवम भाव में हमेशा प्रेरित करते हैं कि अपने अनुसार चलिए, अपने अनुसार कार्य कीजिए। दर्शकों, यहाँ पूरी वीडियो इसी बात पर क्यों ध्यान केंद्रित करके दिलवा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपके कार्य क्षेत्र पर सबसे ज़्यादा प्रभाव देते हैं, उसी के कारण आपके धन से संबंधित कुछ स्थितियों पर भी प्रभाव देते हैं। जैसे देखिए दर्शकों, आपको जो इन्वेस्टमेंट करना है अपने काम पर करना है, पार्टनरशिप बिल्कुल मत करना, क्योंकि बुध नवम भाव में आपके पार्टनर को बहुत सारा फायदा दे देगा और वह आपका पैसा लेके नौ दो ग्यारह। तो इसलिए थोड़ा संभल कर भाई, अगर कोई पार्टनरशिप में है तो ज़रा अकाउंट्स, ट्रांजैक्शन, फाइनेंसेस चेक करते रहिए। ब्लाइंड फेथ मत करना, सूट नहीं करता बुध नवम भाव को ब्लाइंड फेथ करना। अब आप ही देखो ना, रिलेशनशिप्स में भी कुछ ऐसा ही है। जॉब और करियर का तो मैंने बहुत डिटेल में बता ही दिया, इसलिए रिलेशनशिप की बात उठाई कि क्या वहां पर भी धोखा और बदनामी मिलेगा। मैं सीधा वैवाहिक जीवन की बात करता हूं। बुध जब नवम भाव में बैठते हैं और आप अपने लाइफ पार्टनर के लिए डेडिकेशन दिखाते हैं, अपने लाइफ पार्टनर के लिए बहुत ज़्यादा लाइफ को टर्न कर देते हैं, तो क्या आपका लाइफ पार्टनर उस बात को समझ पाता है?
देखिए दर्शकों, आमतौर पर मैं यही कहूँगा कि यहाँ पर मैरिड लाइफ ओके रहती है और ओके शब्द के मायने बहुत सारे होते हैं, परंतु फिर भी वो ओके भी बिगड़ जाता है कभी-कभी। कहने का मतलब बहुत ज़्यादा जब आप बुध नवम भाव के कारण अपने आप को मॉडिफाई करते हैं तो आपका लाइफ पार्टनर भी पता नहीं क्यों डिससेटिस्फाई हो जाता है, पता नहीं क्यों उसकी डिमांड्स बढ़ जाती हैं, पता नहीं क्यों वो आपके खिलाफ ही कुछ बोल देता है, चाहे वो चाहे या ना चाहे। समझ रहे हैं आप, बिना वजह ही बदनामी हो गई इन लॉस के यहाँ, यानी ससुराल पक्ष में। बाद में चाहे आपका लाइफ पार्टनर आपसे हजार बार माफी मांग ले, वो कह दे कि पता नहीं किस बारे में क्यों मैं ऐसा कह गया या कह गई, परंतु उस समय तो कह गए ना। यानी बुध नवम भाव में यहाँ पर वही बात कहेंगे जो आपसे व्यापार में, करियर में, काम धंधे में, पढ़ाई में कहते थे। अपने मन के अनुसार चलो, इंडिपेंडेंट चलो, स्वयं पर विश्वास करके चलो। अगर आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा दूसरों के अकॉर्डिंग बदलेंगे तो आपको सिर्फ दो ही चीज़ मिलेंगी, धोखा और बदनामी। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आप लोगों से कनेक्ट मत होइए, बिल्कुल होइए। अब देखिए ना, नवम भाव में बुध धार्मिक यानी रिलीजियस अफेयर्स में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। आप बहुत अच्छे घुमक्कड़ हो, यानी ट्रैवल करते हो और रिलीजियस प्लेसेस पर तो सबसे ज़्यादा ट्रैवल करते हो, उसका आपको मानसिक लाभ बहुत अधिक मिलता है। इवन कुछ लोगों को तो कई बार मैं ये भी कहता हूँ कि क्यों ना ट्रैवल और रिलीजियस अफेयर्स से रिलेटेड काम कर लीजिए आप, आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि बुध नवम भाव में ये दो चीज़ें साथ-साथ देते हैं आपको। यही तो आपका वो सामाजिक और सोशल ग्रुप है जो आपको लाभ देगा। आप चाहे मानसिक लाभ ले लीजिए या धन के अनुसार ले लीजिए या फिर कार्य क्षेत्र में, पर लाभ मिलता है ट्रैवल और रिलीजियस अफेयर से। इसी कारणवश दर्शकों, मैं बार-बार नवम भाव के बुध के व्यक्ति को कहता हूं, अपना कार्य करो। इवन अगर आप बिजनेस नहीं करना चाहते ना, तो भी नवम भाव का बुध आपको एक बहुत अच्छा प्रोफेशनल बनाता है। चाहे शुरुआत में यानी यंग एज में आपकी डिग्री को यानी क्वालिफिकेशंस को डिले कर दे, लेकिन फिर भी आपका वर्क एक्सपीरियंस इतना डिफरेंशिएट करके देता है कि जिसके कारणवश आप वैरायटी ऑफ क्लाइंट्स को अपना एक्सपीरियंस दे सकते हैं, यानी आप उनको सर्विसेज दे सकते हैं और कहीं ना कहीं वो बहुत ही अच्छे तरह से आपसे सेटिस्फाई होंगे। और ध्यान रखना, जितना घर वालों से आपका वैचारिक मतभेद रहा, रिश्तेदारों ने तो बदनाम ही कर दिया, आपको क्लाइंटल सर्विस से, अपने कस्टमर से, अपनी जॉब में अच्छा रेस्पॉन्स मिलेगा। क्योंकि मैंने आपसे कहा, आपको गलत रेस्पॉन्स कोई नहीं देगा, चाहे कंपनी ही बंद हो जाए। तो आप मेरी बात समझ रहे हैं।
इसी बात को समझते हुए एक खास बात और कहूँगा, फिर वाणी को विराम दूंगा, क्योंकि बुध नवम भाव में career, education, family relations, religious affairs, इनके साथ साथ फाइनेंसिस को लेके भी एक खास बात कहता है। वह ये कहता है दर्शकों कि आप अपने फाइनेंसिस को बहुत अच्छे से संभाल कर रखो। आपको किसी भी तरह से किसी भी तरह से फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं करनी है किसी अन्य व्यक्ति की। अजीब लगेगा आपको मेरी ये बात, परंतु ध्यान दीजिए, आप जब भी किसी को फाइनेंशियल सपोर्ट करेंगे ना, आपका पैसा वापसी नहीं आने वाला। इसीलिए फाइनेंशियल हेल्प मत कीजिए, पैसे से हेल्प मत कीजिए और अपने पैसे को सही से इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि आपको दो पड़ाव ज़िंदगी में हैं जो बहुत इंपॉर्टेंटली पैसे की ज़रूरत पड़ने वाली है। एक बत्तीस वर्ष की आयु के पास और एक पैंतालीस वर्ष की आयु के पास। ये दो ईयर्स हैं, आगे पीछे हो सकते हैं थोड़ा बहुत अन्य दशाओं के कारण, परंतु इस समय आप अच्छे इन्वेस्टमेंट्स करेंगे, अपनी लाइफ को टर्न देंगे, तो उस समय वो फाइनेंसेस आएंगे कहाँ से? इसलिए दर्शकों कलेक्ट करके रखिए और बुध नवम भाव में जो आप अपने लिए कलेक्ट करोगे ना, कहीं नहीं जाने वाला। पैसे के मामले में तो बिल्कुल पोटली बांध कर तिजोरी में ताला लगवा कर रख देगा, बशर्ते कि आप खुद इमोशनल होके किसी की हेल्प करने के लिए खुद चाबी खोलकर तिजोरी खोलकर पैसा ना दे दो। ध्यान रखना मेरी इन बातों को दर्शकों, और अगर हुआ है ऐसा तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा और लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।